और अब बात मौसम की। देश में इस साल सर्दी का अजीबोगरीब मौसम देखने को मिल रहा है। एक तरफ जम्मू कश्मीर और लद्दाख जैसे पहाड़ी इलाकों में मौसम शुष्क रहा है, जबकि मैदानी इलाकों में लोगों को कड़ाके की सर्दी का सामना करना पड़ रहा है। भारतीय मौसम विभाग का कहना है कि उत्तर भारत के राज्यों में सर्दी का सितम जारी रहने वाला है। सिर्फ इतना ही नहीं, लोगों को कड़ाके की सर्दी के साथ घने कोहरे से भी जूझना पड़ेगा। दिल्ली, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, चंडीगढ़, राजस्थान और मध्य प्रदेश के कई इलाकों में अगले पाँच दिनों तक घना कोहरा छाया रहने वाला है। अगले तीन दिन भी लोगों के लिए काफी भारी होने वाले हैं। इसकी वजह यह है कि तीन दिनों तक शीतलहर चलने वाली है, जिसके चलते गंभीर कोल्ड डे जैसे हालात रहने वाले हैं। इस दौरान ठिठुरन वाली ठंड पड़ेगी। पूर्वोत्तर के कुछ इलाकों में बारिश की संभावना भी जताई गई है। तमिलनाडु के कुछ इलाकों में भी बारिश हो सकती है। पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और राजस्थान के कुछ हिस्सों में घने कोहरे से बेहद ही ज्यादा घना कोहरा रहने की संभावना जताई गई है। हिमाचल प्रदेश, पश्चिम बंगाल के पहाड़ी हिस्सों, सिक्किम, बिहार, ओडिशा, असम और मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा में घना कोहरा छाए रहने वाला है। इस दौरान जिन इलाकों में बेहद घने कोहरे की चेतावनी है, वहां विजिबिलिटी भी काफी कम होने वाली है। पंजाब, हरियाणा, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, बिहार में कोल्ड डे से लेकर भीषण कोल्ड डे का अलर्ट जारी किया गया है। इसका मतलब है कि इन राज्यों में सर्दी का सितम सबसे ज्यादा रहने वाला है। उत्तराखंड, मध्य प्रदेश और राजस्थान में भी भीषण कोल्ड डे का अलर्ट जारी किया गया है। पूर्वी राजस्थान में सिर्फ कोल्ड डे रहने वाला है। कोल्ड डे के समय लोगों को सर्दी से बचने की हिदायत दी जाती है। पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान और मध्य प्रदेश में शीतलहर चलने वाली है। ठंडी हवाओं की वजह से हाड़ कपाने वाली सर्दी पड़ेगी तो उत्तराखंड के कुछ इलाकों में तापमान शून्य से नीचे भी जा सकता है।